नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में है। अगर हम करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड आपका 21,900 के करीब ये ट्रेड कर रहा है। कोशिश कर रहा है धीरे धीरे ऊपर जाने के लिए, बट थोड़ा सा मार्केट साइडवेज ही दिख रहा है क्योंकि एक मॉर्निंग में सेल ऑफ देखने को मिला, फिर रिकवरी देखने को मिली, फिर हमें सेल ऑफ देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि अगर आपको कोई मोमेंटम कैचअप करना है तो वो मोमेंटम शायद 21,800 के नीचे या फिर 22,000 के ऊपर ही आएगा। अदरवाइज़ ये जो 200 पॉइंट की जो रेंज है, ये रेंज थोड़ी सी कंसोलिडेशन वाली ही लग रही है क्योंकि आपके लिए ये एक रेजिस्टेंस एरिया है, ठीक है। और अगर नीचे की तरफ देखा जाए तो ये कहीं एक सपोर्ट एरिया है, ठीक है। तो यहाँ पे कहीं नीचे आएगा तो उसको सपोर्ट मिलेगा और ऊपर जाएगा तो रेजिस्टेंस मिलेगा। तो इस चैनल के बाहर निकले तभी हमारी कोई ट्रेड अच्छी खासी यहाँ पे बन सकती है, अदरवाइज मार्केट थोड़ा सा साइडवेज ही दिख रहा है। यहाँ पे कोई बड़ा मोमेंटम फिलहाल तो नहीं दिख रहा है स्क्रीन पे क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी इवेंट ख़त्म हो चुका है। जाहिर सी बात है इवेंट के बाद की वॉलेटिलिटी भी ख़त्म हो चुकी है, तो थोड़ा सा साइडवेज दिखेगा यहाँ पे, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। तो कोई बड़ी क्वांटिटी प्लान मत करिएगा ये सोच के कि यार लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक बड़ा मूवमेंट हुआ था तो आज भी हो सकता है। मार्केट है, कर सकता है मूवमेंट, बट फिलहाल जो सिचुएशन दिख रही है वो साइडवेज ही दिख रही है, ठीक है। वहीं अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो दो देखो बैंक निफ्टी का क्या है, ये जो पर्टिकुलर एरिया है ना, अगर आप यहाँ से देखोगे ये जो पर्टिकुलर एरिया है ये जहाँ पे आता है ये एक पर्टिकुलर सपोर्ट एरिया बना हुआ है। तो यहाँ पे आज भी आया, फिर यहाँ से बाउंस हो गया 46,000 के आसपास, तो हो सकता है दोबारा ये सेकंड हाफ में नीचे आए और फिर बाउंस कर जाए, ये ध्यान में रखिएगा। और अगर 46,000 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो फिर अच्छी क्लोजिंग है, जब तक 46,000 के नीचे है थोड़ा सा वीक दिख रहा है यहाँ पे, और हो सकता है कि नीचे की तरफ 45,500 तक आ जाए। बट इंपॉर्टेंट यही रहेगा कि क्लोजिंग कहाँ देता है। अगर ये 46,000 के नीचे ही क्लोजिंग देता है तो फिर हो सकता है आपको कल या परसों में एक सेल ऑफ देखने को मिल सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगर नीचे की तरफ ये निकलता है तो फिर देखो नीचे अगर देखा जाए तो देखो मल्टीपल सपोर्ट हैं, क्योंकि ये फिर आपके लिए एक सपोर्ट का काम करेगा। अगर ये ब्रेक करेगा तो ये सपोर्ट के लिए काम करेगा, प्लस 45,500 एक राउंड फिगर है, ये भी आपके लिए एक सपोर्ट का काम करेगा। तो यहाँ पे ये वन वे सेल ऑफ में जाएगा, ये थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है यहाँ पे क्योंकि ये मल्टीपल सपोर्ट्स हैं। बट एक बार अगर ये 45,250 के नीचे अगर स्लिप करता है, यानी इस लाइन के नीचे स्लिप करता है, तो फिर एक शार्प सेलिंग देखने को मिल सकती है, क्योंकि उसके बाद इसके पास कोई ज़्यादा सपोर्ट नहीं है। फिर ये आपको अराउंड 44,800 तक गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। बट ऐसा होगा, चांसेस थोड़े से कम दिख रहे हैं क्योंकि इस हिसाब से डाटा नहीं बन रहा है। अगर यहाँ पे मैं ऑप्शन चेन डाटा की बात करूँ तो देखो यहाँ पे क्या है, अगर आज के दिन के हिसाब से देखा जाए तो निफ्टी में जो चीज़ दिख रही है वो दिख रही है कि इक्कीस नौ सौ की कॉल पे 51 लाख का ओपन इंटरेस्ट है और पुट पे भी 47 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। इवन बाईस हज़ार की पुट पे भी करीब करीब उनतीस लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि पुट राइटर्स मार्केट में हैं और स्मार्ट लोगों ने क्या किया हुआ है, इक्कीस नौ सौ का शॉर्ट स्ट्रेडल बेचा हुआ है क्योंकि वैल्यू बहुत अच्छी मिल रही है। 171 पुट की है, वो कॉल की 135 है, टोटल करेंगे अराउंड 300 पॉइंट की वैल्यू मिल रही है, जो कि कहीं ना कहीं एक अच्छी खासी रेंज है। क्योंकि 300 पॉइंट अगर आप नीचे जाते हो तो आपको करीब करीब इक्कीस हज़ार छः सौ पे आपको ये कह सकते हैं कि यहाँ पे इक्कीस छः सौ की रेंज बनेगी नीचे की तरफ, और ऊपर जाते हो तो आप करीब करीब बाईस हज़ार तीन सौ तक की रेंज, बाईस हज़ार दो सौ तक की रेंज मिलेगी, जो कि काफ़ी बड़ी रेंज है। क्योंकि एक्सपायरी के लिए कोई ज़्यादा दिन बचे नहीं है आपका, कल परसों नेक्स्ट डे फिर आपकी एक्सपायरी है निफ्टी की, तो तीन ट्रेडिंग सेशन में ही आपका ये प्रीमियम काफ़ी हद तक डाइल्यूट हो जाएगा। तो मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे जो चांसेस हैं कि इक्कीस आठ सौ और बाईस हज़ार के बीच में निफ्टी को रखा जाएगा, क्योंकि ये प्रीमियम अभी भी हाई है, देखा जाए तो अभी भी हाई है, तो इसीलिए थोड़ा सा यहाँ पे साइडवेज का व्यू बना के चल सकते हैं हम आज के ट्रेडिंग सेशन में। कोई बड़ा एक्शन होगा, थोड़े से चांसेस कम दिख रहे हैं, ठीक है। तो इतना आपको यहाँ पे क्लियरली समझ में आ गया होगा। ग्लोबल मार्केट भी देख लें तो डाउ फ्यूचर करीब इंडेक्सेस Futures में जाते हैं तो यहाँ पे हमें देखने को मिला डाउ फ्यूचर करीब 81 पॉइंट नेगेटिव है, नैस्डैक फ्यूचर करीब 48 पॉइंट नेगेटिव है। तो ग्लोबल मार्केट भी कह सकते हैं थोड़ा कंसोलिडेशन कर रहे हैं, तो लेकिन इनमें कंटिन्यू मूवमेंट भी बना है, तो पॉजिटिव साइड पे कंसोलिडेशन कर रहे हैं, कोई ज़्यादा बड़ी नेगेटिविटी ग्लोबल मार्केट से भी हमें नहीं दिख रही है, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।